Vivo Y thirty always on display setting. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है वीवो फ़ोन के अंदर पे Always On Display Settings कैसे कर सकते हैं। ठीक है, तो Always On Display Settings जो कि दोस्तों आपको बहुत सारे मोबाइल्स पे देखने को नहीं मिलते, और आज के इस वीडियो पर मैं आपको कुछ ट्रिक्स जो है वो बताने वाला हूँ कैसे करके आप Always On Display यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो यदि आपको जानना है वीडियो के साथ बने रहिए, साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब करके bell icon को भी क्लिक जरूर कर दीजिएगा। यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं उसके लिए हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे रखा है, जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, वो है डेवलपर ऑप्शन पे। ठीक है, तो डेवलपर ऑप्शन इनेबल नहीं करना आता है वीवो फ़ोन के अंदर पे, तो आप दोस्तों हमारा जो वीडियो है पहले से हमने बना रखा है, जाके आप देख सकते हैं। तो वीवो पे जो है सिस्टम मैनेजमेंट पर आपको जाने के बाद डेवलपर ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर जाके दोस्तों आप डेवलपर ऑप्शन को इनेबल करें। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा स्टे अवेक का। ठीक है, तो आप ये फीचर को यूज़ कर सकते हैं आपके स्क्रीन को हमेशा ऑन रखने के लिए। ठीक है, वो भी चार्जिंग करते वक्त ही। ठीक है, ये प्रोसेस चार्जिंग करते वक्त काम करेगा, हमेशा आपका डिस्प्ले ऑन रहेगा। ठीक है, तो ये एक सेटिंग है। उसके बाद दोस्तों मोबाइल चार्जिंग पे नहीं है तो क्या करें, तो दोस्तों उसके लिए आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा जो कि आपको प्ले स्टोर पे बहुत आसानी से मिल जाएगा। तो यहाँ पर जाके ऑलवेज ऑन एमोलेड करके कुछ ऑप्शन आपको आ, कुछ एप्लीकेशन मिल जाते हैं, उसको आप जाके डाउनलोड इंस्टॉल कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों ओपन करिए, एरो पे क्लिक कीजिए, अलाउ कर दीजिए यहाँ पर। ठीक है, जो भी चीज़ें हैं वो आपको अलाउ करना होगा। बैक कीजिए और यहाँ आप देख सकते हैं सिस्टम मैनेजमेंट, तो इसको आइए हम बैक करते हैं दोबारा से। ठीक है, तो ये डन हो गया। उसके बाद दोबारा से और अलाउ का ऑप्शन है, अलाउ कर दीजिए। उसके बाद दोबारा से अलाउ का ऑप्शन है, तो नोटिफिकेशन को भी अलाउ कर दीजिए। ठीक है, उसके बाद बैक कर सकते हैं। बैक करने के बाद एरो पर क्लिक करें। एरो पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का ऑप्शन मिल जाएगा, तो एक्सेप्ट कर लीजिए। उसके बाद आप देख सकते हैं इनेबल द सर्विस, इनेबल हो चुका है ऑलरेडी। ठीक है, यहाँ पर इनेबल हो चुका है। Automatic rules, when should the allow, when should the always on screen work, तो यहाँ पर क्लिक करके आप देख सकते हैं स्टॉप डिले। तो आप दोस्तों यहाँ पर जाके इन सबको सेट कर लीजिएगा। Okay, stop the always on service after disable, तो डिसेबल करने के बाद ही ये बंद होगा। ठीक है, या फिर आप यूज़ करना चाहते हैं दस मिनट, पंद्रह मिनट, एक घंटे के लिए, ये फीचर को आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ से नहीं करना चाहते तो आप यहाँ पर इसको छोड़ सकते हैं। उसके बाद टाइम रूल्स भी है, शेड्यूल सेट कर सकते हैं, चार्जिंग रूल्स भी है। ठीक है, चार्जिंग पे भी दोस्तों आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो सिंपली आप जो है इसको इनेबल करके छोड़ दीजिए। ब्राइटनेस वगैरह यहाँ पर सेट कर लीजिए, जितना ब्राइटनेस आपको चाहिए ऑलवेज ऑन स्क्रीन डिस्प्ले पर। उसके बाद दोस्तों आपका काम बन जाएगा।
और इस प्रकार से आप Always On Display Settings कर सकते हैं किसी भी वीवो फ़ोन के अंदर पे, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ये हंड्रेड परसेंट काम करेगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.